तो आज की वीडियो में मैं आपको पांच ऐसी Hollywood Movies के बारे में बताऊंगा जिन्हें अगर Anime adaptations दी जाए तो उनकी स्टोरी एंड Anime का स्पेशल टच दोनों मिलकर बहुत ही ऑसम कंटेंट को क्रिएट कर सकते हैं। इन पांचों मूवीज को मैंने अलग अलग मूवी जॉनरा से पिक किया है ताकि इन सभी के बीच कंटेंट वाइज किसी तरह की सिमिलैरिटीज ना हो। एंड आपकी स्क्रीन पर आ रही ये जॉनरास वही हैं जिनसे रिलेटेड मूवीज को मैंने इस वीडियो में पिक किया है। और अब इन सब बातों के बाद वीडियो को शुरू करते हैं मूवी नंबर फाइव से। नंबर फाइव पे हमारे पास जो मूवी है वो है 2013 में रिलीज हुई pacific rim. Pacific rim की स्टोरी कुछ इस तरह से है कि फ्यूचर में अर्थ के ऊपर एक वॉर चल रही है और ये वॉर कंट्रीज के बीच नहीं बल्कि पैसिफिक ओशन के नीचे एक इंटर डायमेंशनल पोर्टल जिसे ब्रीच का नाम दिया जाता है उसमें से निकलने वाले जाइगेंटिक मॉन्स्टर्स के अगेंस्ट है जिन्हें बोला जाता है काइजू। किसी नॉर्मल काइजू का साइज एक बहुत ही टॉल स्काई स्क्रेपर के बराबर होता है और इस तरह के ह्यूज मॉन्स्टर से टैकल करने के लिए अर्थ की जो गवर्नमेंट होती है वो उतने ही बड़े साइज के रोबोट्स को बनाती है जिन्हें बोला जाता है येगर। अगर pacific rim जैसी मूवी को एक Anime की तरह से सोचा जाए तो Anime genres में ह्यूज रोबोट्स और मॉन्स्टर्स का आना कोई नई बात नहीं है, लेकिन जो चीज pacific rim को इन सब genres के बीच में स्टैंड करती है वो है उसका स्ट्रॉन्ग स्टोरी प्लॉट और अमेजिंग येगर्स। आई मीन अगर हम सिर्फ मूवी के हिसाब से ही जाएं तो मूवी मेकर्स ने इन ह्यूज येगर्स के डिजाइन से लेकर इनके बॉडी मैकेनिक्स पे इतना काम किया है जो कि अपने आप में ही माइंड ब्लोइंग है। और अगर मैं पर्सनली बताऊं तो मुझे एक ऐसा Anime देखने में बहुत मजा आएगा जिसमें बिल्डिंग के साइज का एक हाईटेक रोबोट कोलोसल टाइटन के साथ बैटल करे। मूवी नंबर फोर पे हमारे पास है कॉन्जरिंग, जिसे हम अब तक की बेस्ट हॉरर मूवीज में से एक भी बोल सकते हैं। The Conjuring का रिलीज ईयर भी प्रीवियस मूवी की तरह 2013 था। इस मूवी की स्टोरी में जो मेन कैरेक्टर्स हैं वो हैं एड और लोरेन वॉरेन जो कि कपल्स हैं। ये दोनों अपने प्रोफेशन से डीमोनोलॉजिस्ट होते हैं जिनका काम है डीमंस और विचक्राफ्ट जैसी चीजों को स्टडी करना और उन पे काम करना। कॉन्जरिंग यूनिवर्स में जहां उसकी स्टार्टिंग एनाबेल डॉल से होती है और उसके बाद वेलेक तक जाती है, इन सभी के बीच में एड और लोरेन वॉरेन एक strong and skilled paranormal researcher की तरह से काम करते नजर आते हैं। अब यहाँ तक मूवी के बारे में एक शॉर्ट इन्फो में बात करने के बाद अब आते हैं कॉन्जरिंग के Anime adaptation के ऊपर। जरा सोचिए एक ऐसा Anime जहां एड और लोरेन वॉरेन एक टाउन से दूसरे टाउन जाकर हॉन्टेड चीजों को एक्सप्लोर करते हैं और उनके ऐसे ही एडवेंचर्स पे उन्हें गोस्ट्स, डीमंस, वैम्पायर्स और इसी तरह के दूसरे पैरानॉर्मल एलिमेंट्स को फेस करना पड़ता है। अगर आप एक हॉरर जॉनरा फैन हैं और साथ ही आप एक Anime फैन भी हैं तो I am sure कि अगर कॉन्जरिंग के ऊपर एक Anime adaptation बनती तो ऐसी Anime आपकी टॉप वॉच लिस्ट में तो जरूर होती। तो नंबर थ्री पे हमारे पास है 2012 में रिलीज हुई दी हॉबिट। वेल पहले तो इस पॉइंट के लिए मैं लॉर्ड ऑफ द रिंग्स को पिक करने वाला था, बट अगर आपने ये मूवीज देखी हैं तो आपको पता होगा कि Lord of the Rings trilogy the Hobbit से पहले रिलीज हुई थी, लेकिन स्टोरी को अगर क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में देखा जाए तो दी हॉबिट की story Lord of the Rings के एडवेंचर से 60 इयर्स पहले की है। अगर आपने ये मूवीज अभी तक नहीं देखी हैं तो आप इन्हें देख सकते हैं, ये बहुत ही awesome adventurous and fantasy masterpieces हैं। वेल ये तो रही मूवीज की बात, अब जरा आते हैं हॉबिट की स्टोरी पर। दी हॉबिट की स्टोरी कुछ इस तरह है कि एरेबोर नाम के एक वेल्थी माउंटेन के ड्वार्फ्स जो कि उसके रॉयल फैमिली मेंबर्स थे और उन्होंने कुछ सर्कमस्टेंसेस।
के चलते अपना किंगडम खो दिया था। एरेबोर माउंटेन के वही royal dwarfs Gandalf the Grey नाम के एक विजर्ड और बिल्बो बैगिंस नाम के एक हॉबिट के साथ एरेबोर पे फिर से कंट्रोल करने के एडवेंचर पे निकलते हैं। एंड now movie के बारे में बात करने के बाद अब आते हैं इसके anime adaptation पे। दी हॉबिट की स्टोरी सही मायनों में एक अमेजिंग फैंटेसी एडवेंचर के अराउंड बिल्ड है। इसकी स्टोरी में हमें जायंट्स, ड्रैगन्स, ऑर्क्स, एल्फ्स और इसी तरह के बहुत से फैंटेसी एलिमेंट्स देखने को मिलते हैं, जिन्हें अगर एनिमे के ऑसम विजुअल्स एंड कोरियोग्राफी के साथ देखा जाए तो एडवेंचर और फैंटेसी एनिमे के फैंस के लिए हॉबिट एक बहुत ही अमेजिंग anime adaptation बन सकती है। और अब वीडियो के पॉइंट नंबर टू पे है एक डार्क कॉमेडी मूवी जिसका नाम है this is the end. This is the end का रिलीज ईयर था 2013। इस मूवी की स्टोरी कुछ इस तरह है कि हॉलीवुड में एक बहुत ही पॉपुलर एक्टर के घर पे एक पार्टी होती है जहां real life Hollywood actor celebrate कर रहे होते हैं और उनकी इसी पार्टी सेलिब्रेशन के बीच में दुनिया में शुरू हो जाता है दी जजमेंट डे, जिसका मतलब वो दिन जब ह्यूमन सोल्स को हेल और हेवन के बीच में सिलेक्ट किया जाएगा और फाइनली अर्थ को डिस्ट्रॉय कर दिया जाएगा। इस केओस और डिस्ट्रक्शन के बीच हमें फोर पॉपुलर एक्टर्स के सर्वाइवल्स को देखने को मिलता है जो कि उनके अराउंड हो रही इस सिचुएशन को समझने की कोशिश में है। अब इस सिचुएशन को सुनकर आपको लग रहा होगा कि ये तो एक हॉरर मूवी होने वाली है। अगर आप ऐसा सोच रहे हैं then I agree कि ये एक हॉरर मूवी है, लेकिन this is the end एक कॉमेडी हॉरर मूवी है जहां आपको सीरियस सिचुएशन में भी कॉमेडी जरूर दिखेगी। अब सिमिलरली जरा सोचिए एक ऐसा एनिमे जहां दुनिया के मोस्ट पॉपुलर सेलिब्रिटीज हो। चलिए छोड़िए सेलिब्रिटीज की जगह एक स्टेप ऊपर जाते हैं। Let's assume कि एक एनिमे है जहां सारे पॉपुलर एनिमेज के मेन कैरेक्टर्स एक साथ पार्टी कर रहे हैं और उनकी उसी पार्टी के बीच में शुरू हो जाता है जजमेंट डे। और जब ऐसी सिचुएशन आ जाती है तो अब देखना होगा कि कौन सा कैरेक्टर किस तरह से सर्वाइव करता है। I know ये स्टिल एक बहुत ही वाइल्ड कोलैब होने वाला है, लेकिन फिर भी पर्सनली मैं एक ऐसा एनिमे जरूर देखना चाहूंगा जहां इसी तरह के डार्क कॉमिकल एनवायरनमेंट में मेरे फेवरेट एनिमे कैरेक्टर्स हेल और हेवन जैसी सिचुएशन को टैकल कर रहे हो। और फाइनली नंबर वन के लिए जो मूवी है वो सही मायनों में नंबर वन को डिजर्व करती है और इस ऑसम मूवी का नाम है द टर्मिनेटर। 1984 में रिलीज हुई टर्मिनेटर लिटरली अपने टाइम की मोस्ट ऑफ द फिल्म से बहुत आगे थी। द टर्मिनेटर की स्टोरी कुछ इस तरह से है कि स्काईनेट नाम का एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम ह्यूमैनिटी के अगेंस्ट वॉर डिक्लेयर कर देता है और देखते ही देखते स्काईनेट पूरी दुनिया पे कंट्रोल भी कर लेता है। लेकिन इसी वॉर के बीच कुछ ह्यूमंस होते हैं जो कि मशीन्स और स्काईनेट के अगेंस्ट खड़े होते हैं और उन लोगों का लीडर होता है जॉन कॉनर। ह्यूमंस के इस रिटेलिएशन को हाई लेवल थ्रेट मान के स्काईनेट जॉन कॉनर के पास्ट में उसे बचपन में ही मार डालने के लिए एक रोबोट को भेजता है और इस बात का पता लगने पर ह्यूमन रेबल्स भी एक रोबोट जिसका मॉडल होता है टी एट हंड्रेड उसे अपने कंट्रोल में लेकर जॉन कॉनर को डिफेंड करने के लिए पास्ट में भेज देते हैं, जिसके बाद स्टोरी इसी तरह से आगे बढ़ती है। And after all this info अब आते हैं टर्मिनेटर के anime adaptation पे। जैसा कि हमने मूवी में देखा है कि एक रोबोट फ्यूचर से ट्रेवल करके पास्ट में जॉन कॉनर नाम के एक टीनेज लड़के को बचाने के लिए आता है, जो कि फ्यूचर में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और highly advanced machines and humans के बीच की बैटल में ह्यूमंस को लीड करेगा। अब जरा सोचिए एक ऐसा एनिमे जिसकी स्टोरी टर्मिनेटर की हो और उसके विजुअल्स अकीरा और गोस्ट इन द शेल जैसे एपिक एनिमेज के जैसे हो। एक ऐसा एनिमे जिसमें machines versus humans, time travel, cyborgs and all the other kinds of cyberpunk element हो। ऐसा एनिमे साईफाई फैंस के लिए एक बहुत ही ऑसम चीज हो सकता है। एंड I know already ऐसे बहुत से एनिमेज हैं जो कि इसी तरह के सिमिलर कंटेंट्स पे चल रहे हैं, लेकिन टर्मिनेटर जैसी मूवी का एनिमे एडेप्टेशन ये सही में बहुत ही एपिक होगा। तो यहाँ तक तो ये वो पांच मूवीज थी जिन्हें मैंने अपने हिसाब से चूज किया है। एंड I know कि आपने भी बहुत सी ऑसम हॉलीवुड मूवीज तो जरूर देखी होंगी, इसीलिए मैं आपको सजेस्ट करता हूं कि आप कमेंट सेक्शन में अपनी तरफ से उन पांच मूवीज के नाम लिखिएगा जिन्हें अगर एनिमे एडेप्टेशंस दी जाएं तो वो मूवीज बहुत ही ऑसम कंटेंट बन सकती हैं। एंड फाइनली ये वीडियो Hidden Caliber चैनल की सिर्फ एक सीरीज का पार्ट है। इस चैनल पे आपको टॉप फाइव सीरीज से हटकर और भी बहुत कुछ देखने को मिलता है, फिर चाहे वो एनिमेशन इंडस्ट्री से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन हो या फिर एनिमे से रिलेटेड वीडियोस हो। Hidden Caliber नाम के इस यूट्यूब चैनल को Subscribe करने के बाद आपको रेगुलर बेसिस पर इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने को मिलती रहेंगी। So if you are interested in these types of content then Hidden Caliber को Subscribe करने के बारे में जरूर सोचिएगा। और अब इन दी एंड इस वीडियो को यहां तक देखने के लिए आप सभी को थैंक यू सो मच।